Welcome friends, BSc honours course in nano science and nano technology की एडमिशन जो है ओपन की गई है। तो कौन से यूनिवर्सिटी से है ये? तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी जो है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी की तरफ से ये एडमिशन नोटिस जो है वो जारी की गई है। सेशन आपका 22 से 25 है। वैसे स्टूडेंट जो नानो साइंस और Nanotechnology के कोर्स में इंटरेस्टेड है, बीएससी ऑनर्स करना चाहते हैं, उनके लिए ये एक बहुत बड़ी खबर है। क्या एलिजिबिलिटी होगी, क्या फ़ी स्ट्रक्चर होगा और कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, कितने टाइम का कोर्स होगा, फुल डिटेल में आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे इस चैनल को मुझसे जुड़े रहने के लिए, ताकि सभी अपडेट समय पर और आसानी से मिलती रहे। आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है कि BSc honours course in nano science and nano technology admission open, session 22 से 25 है। Application are invited for the session 2022 से 25। इससे आपको समझ आ रहा होगा कि ये तीन साल का कोर्स है। कितने साल का कोर्स है? तो duration three year with semester system. साथ ही एक बात और ध्यान देना होगा कि सेमेस्टर सिस्टम है ये। This course provide a broad overview of nanoscience and nanotechnology. Eligibility क्या है, कौन से स्टूडेंट इस कोर्स को कर सकते हैं, कौन एलिजिबल है, तो उसकी अगर बात किया जाए तो एक candidate possessing ten plus two science, मतलब आपका ट्वेल्थ होना चाहिए साइंस से, या फिर आईएससी और इक्विवेलेंट डिप्लोमा डिग्री जो है होना चाहिए। ये आपका आप क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तब आप एलिजिबल हो सकते हैं इस कोर्स को करने के लिए। ड्यूरेशन की बात तो हम लोग कर ही चुके हैं। अब नाउ हम लोग देखते हैं कि nano science and nano technology has जो जॉब पोटेंशियल जो होता है क्या होता है। तो साइंटिफिक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में nano science and nano technology has job potential. Universities in India and abroad, hospitals and health care sector, ये सभी इस कोर्स को करने से आपको इन सभी सेक्टर्स में जो है जॉब की अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी जो है वो दी गई है। कंसल्टेंसी जो है organisation in pharmaceutical, electronics, energy, material science, medical, automobile, agriculture, environmental protections ETC, इन सभी में आपका जो है काम आता है, ये देखिए जॉब पोटेंशियल जो है दिया गया है। और साथ ही आपको अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने की अगर बात आती है तो यहाँ पर दो नंबर दिए गए हैं। अगर किसी भी तरह का कन्फ्यूज़न हो, किसी भी तरह का डाउट हो तो आप इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। और apply through chancellor portal, portal के थ्रू आपको अप्लाई करना है तो उसकी जो लिंक है ये दी गई है। अगर आपको इसकी डायरेक्ट लिंक चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, आपको कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड किया जाएगा। अगर किसी भी तरह का कोई भी कन्फ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। कुछ समझ ना आ रहा हो तो उसके लिए कमेंट कीजिए। Thank you so much. Subscribe कर लीजिएगा, नेक्स्ट अपडेट जल्द ही आएगी। Bye bye.